ठीक है। तो नॉर्मली जब हम बोलते हैं यूजर इंटरफेस, राइट,
यस।
तो हम बोलते हैं कि यार यूजर को क्या क्या दिख रहा है, मतलब हम बोलते हैं कि यूजर इंटरफेस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है या यूजर इंटरफेस काफ़ी ईजी है। तो इसका मतलब कि जो यूजर को दिख रहा है, जो वो कर सकता है बेसिकली उस इंटरफेस को यूज करके, है ना, user can do some operation using that user interface, correct.
हाँ। hmm,
तो वो इजी है मतलब उसके लिए करना, या टफ है उसके लिए करना, मतलब समझ पाना इजी है या समझ पाना टफ है, करेक्ट। तो interface also means the same कि यार हम कोई मेरा बंदा कोड कंज्यूम कर रहा है, मे, मेरा कोड मतलब कॉल करने की ट्राई कर रहा है या कुछ भी कर रहा है, उसको जो मैं इंटरफेस एक्सपोज करना चाहता हूँ वो मेरा इंटरफेस कौन कौन से मेथड कंटेन करता है।
हम्म,
ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यार कोई एक कैलकुलेटर है, है ना, वो मुझे क्या क्या इंटरफेस एक्सपोज करता है, एक सम इंटरफेस एक्सपोज करता है, एक प्रोडक्ट करता है, एक डिवाइड करता है, एक मल्टीप्लाई करता है, है ना, मतलब और भी कर सकता है वो, मतलब बट ये मोटा मोटी चार इंटरफेस हैं जो वो कैलकुलेटर एक्सपोज कर रहा है मुझे कि यार you can sum it up, you can multiply, you can divide, you can multiply और जो भी सब्ट्रैक्ट।
हम्म, हम्म।
ठीक है। अब देख, सिमिलरली हमारी हम जो क्लास लिखते हैं, ठीक है, हम एक्चुअली क्लास को बाहर एक्सपोज नहीं करना चाहते, हम उस क्लास को, क्लास के मेथड्स को वाया सम इंटरफेस बाहर एक्सपोज करना चाहते हैं। ठीक है। स- देख देख एक क्लास है, राइट, अगर तूने क्लास को डायरेक्टली बाहर एक्सपोज कर दिया, ठीक है, तो कोई भी उस क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेगा और उसके मेथड को कॉल करना स्टार्ट कर देगा।
नहीं समझ में आया, दोबारा बोल। हम्म।
ठीक है। चा- अगर वो मेथड पब्लिक है तो वो कॉल कर ही पाएगा, राइट।
बिल्कुल सही है।
अगर वो मेथड पब्लिक है तो वो कॉल कर पाएगा, अगर वो प्राइवेट है तो नहीं कॉल कर पाएगा क्योंकि उसे दिखेगा नहीं वो मेथड, है ना।
हम्म। हम्म।
बट अगर मैं चाहूँ यार कि मतलब मेरी एक्सेस लिमिटेड हो, मतलब कल को एक मेथड है मेरा जो कि एक ऑर्डर पे ऑपरेट करता है, ठीक है, और उसे ये चाहिए कि ऑर्डर की, ये ऑर्डर कितने प्राइस का है या इसकी कॉस्ट वैल्यू क्या है इस ऑर्डर की, ठीक है, बस उसे यही चाहिए। उसे ये मतलब नहीं है कि यार इस ऑर्डर में क्या क्या चीजें और भी हैं, मतलब या क्या क्या ऑर्डर किया बंदे ने, उसे मैंने ये नहीं दिखाना। ठीक है। फॉर समझ रहे हैं मतलब काइंड ऑफ उस मेथड को सिर्फ मेरी कॉस्ट वैल्यू से मतलब है कि यार इस ऑर्डर की कॉस्ट वैल्यू कितनी है। ठीक है। बट उसे ये मतलब नहीं है कि इसमें कौन कौन से आइटम ऑर्डर किए हुए हैं, किसने ऑर्डर किया है, कितने बजे ऑर्डर किया है, उसमें और चीजें भी बहुत हैं, बट मुझे एक ही चीज दिखानी है कि कॉस्ट वैल्यू कितनी है उसकी, है ना।
हम्म।
तो जैसे फॉर एग्जांपल मेरी कोई, मान के चल मेरी कोई क्लास है है ना, वो बोलती है ऑर्डर इंफॉर्मेशन,
हम्म। हम्म।
ठीक है, ऑर्डर इन्फो, है ना, ये मेरी कोई क्लास है। ठीक है। इसके अंदर बहुत चीजें हैं, फॉर एग्जांपल इसके अंदर मेरा एक तो है कि लिस्ट ऑफ आइटम्स है जो जो ऑर्डर किया उसने,
हम्म।
ठीक है, इसको बोलता हूँ तो मैं ऑर्डर आइट ऑर्डर्ड आइटम्स, ठीक है, फॉर एग्जांपल, ठीक है। इसके अंदर क्या है, उसका प्राइस है ऑर्डर का टोटल, ठीक है, ये मेरा डबल है,
हम्म।
ठीक है। इसके अंदर अ, मेरा ऑर्डर्ड बाय है, जो कि यूजर की इंफॉर्मेशन है, किसने ऑर्डर किया है ना, ऑर्डर्ड बाय।
हम्म।
अब इसके अंदर कुछ मेथड्स भी हैं, इसे मैं बोलता हूँ कि यार गेट ऑर्डर्ड आइटम्स, ठीक है, जो कि ये रिटर्न कर देगा मुझे, रिटर्न ओ आई कर देगा फॉर एग्जांपल, है ना।
हम्म,
इसके अंदर गेट प्राइस भी है, गेट प्राइस भी है, और इसके अंदर गेट क्या है, ऑर्डर्ड बाय भी है। ये तीन चार मेथड है इसके अंदर, ठीक है, इस क्लास के अंदर।
ठीक है।
अब काइंड ऑफ मुझे ना बाहर वर्ल्ड को मैं बोलता हूँ, एक मैंने बनाया क्लास, ठीक है, काइंड ऑफ, ओ सॉरी, मैंने बनाया इंटरफेस, मैंने बनाया इंटरफेस, ठीक है, इसको मैंने बोल दिया ऑर्डर प्राइस इंटरफेस, ठीक है, कुछ तो बोल दिया इसको। और इसके अंदर मेरा मेथड है गेट प्राइस,
ठीक है।
जो कि एक पब्लिक मेथड होगा,
एब्स्ट्रैक्ट मेथड होगा।
हाँ, और जो कि डबल रिटर्न करेगा, और ये काइंड ऑफ ऑर्डर आईडी लेगा, ऑर्डर आईडी के बेस पे ये गेट प्राइस रिटर्न कर रहा है, ठीक है।
ठीक है।
यहाँ भी फॉर एग्जांपल ये जो गेट प्राइस है ये ऑर्डर आईडी ले रहा है,
हम्म।
डबल ऑर्डर आईडी, ठीक है। और मैंने इस क्लास को ये मेथड इंप्लीमेंट करा दिया, इंप्लीमेंट्स, सॉरी ये इंटरफेस इंप्लीमेंट करा दिया इस क्लास को, है ना। ये बोलती है ऑर्डर प्राइस इंटरफेस, और इसके अंदर जो मेथड है गेट प्राइस ये ऑलरेडी इंप्लीमेंट करी रही है, है ना।
ठीक है। प्राइस interface. हम्म।
अब यार जब जहां भी मुझे पास करना है इसे, मतलब जब भी मुझे इसको किसी को देना है इसे, फॉर एग्जांपल यार कोई मेरी क्लास है जो बोलती है कि सॉर्ट ऑर्डर्स बाय प्राइस, है ना।
ठीक है। हम्म।
अब ये एक लिस्ट लेती है ना। अब यार ये लिस्ट ऑफ ऑर्डर इन्फो भी ले सकती है ना, लिस्ट ऑफ ऑर्डर इन्फो भी ले सकती है, और ये list of order price interface भी ले सकती है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल ले सकते हैं।
तो ये लिस्ट है, है ना। अब यार देख, अगर मैं इसे पूरी की पूरी ऑर्डर इन्फो पास कर दूंगा, लिस्ट ऑफ ऑर्डर इन्फो, ठीक है, तो ये लिस्ट में से जब वो बंदा निकालेगा चीजें, ठीक है, तो उसे ऑर्डर इन्फो का ऑब्जेक्ट मिलेगा, राइट, है ना।
हम्म। हम्म।
अब वो ऑर्डर इन्फो से गेट ऑर्डर आइटम्स भी कर सकता है, गेट प्राइस भी कर सकता है, गेट ऑर्डर बाय भी कर सकता है, है ना, कुछ भी कर सकता है वो कि किसने ऑर्डर किया है भाई, कौन कौन से आइटम ऑर्डर किए हैं।
हम्म।
बट यार उसे लेना सिर्फ इसी इंफॉर्मेशन से है, इस मेथड को सिर्फ गेट प्राइस से ही लेना देना है, उसको किसी और से लेना देना नहीं है। So why should I give him the list of order info, है ना। I mean I should give him only the list of order price interface, है ना।
hmm.
अब इसके अंदर, इस इंटरफेस के अंदर जब वो निकालेगा तो you can say, मतलब लिस्ट पे जब इटरेट करेगा वो फॉर लूप लगाएगा इस लिस्ट पे जब इटरेट करने के लिए, और लिस्ट में से पहला ऑब्जेक्ट निकालेगा, लिस्ट डॉट गेट जीरो बोलेगा, और इसको फिर यहाँ पे ऑर्डर प्राइस इंटरफेस का रेफरेंस मिलेगा, राइट।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल इसको मैंने ओ बोल दिया।
हम्म।
अब ये ओ डॉट गेट प्राइस कर सकता है यहाँ पे, O dot get price, correct, but he can't call O dot get ordered items अभी इस पे, करेक्ट, क्योंकि इस इंटरफेस में ओनली एक ही मेथड मैंने एक्सपोज किया है जो कि है ये वाला।
और पहला ठीक है।
ये चीज क्लियर है, राइट? कि यार काइंड ऑफ मैंने यार मतलब interface is use to expose whatever is required, ठीक है, out of n number of things.
हाँ अभी तक तो क्लियर है।
For example, out of n, if I want two things to be exposed in an interface, I will expose those two and that interface I will pass in. Okay, अब उसके ऊपर वो बंदा जो भी उसे मैंने मेथड एक्सपोज किया है बस वो वही कॉल कर सकता है। मैंने उसे रिस्ट्रिक्ट कर दिया थ्रू इंटरफेस कि भाई तू यही यूज करियो, ठीक है। अब जैसे दो टीम्स हैं आपस में काम करना स्टार्ट कर रही हैं, वो उन्हें हमसे कोई इंफॉर्मेशन चाहिए।
हम्म।
जैसे यार से फॉर एग्जांपल इन्वेंट्री की टीम है ना, इन्वेंट्री की टीम है, और यहां से तेरी चेकआउट की टीम है, है ना, दोनों काम कर रही हैं।
हम्म। हम्म।
अब चेकआउट वाली टीम को इन्वेंट्री से क्या चाहिए कि हमें यार तुमसे प्राइस की इंफॉर्मेशन चाहिए कि इस वाले हम तुम्हें आइटम आईडी देंगे, तुम हमें प्राइस दोगे, ठीक है।
ठीक है ठीक है।
अब वो बोलते हैं कि यार अभी तो हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं ये चीज अपने एंड पे, मतलब अभी हम तुम्हें दे नहीं पाएंगे। तो हम बोलते हैं कि यार अच्छा तुम इंटरफेस तो फ्रीज कर दो ना अपना, कि तुम क्या क्या दोगे हमें, मतलब तुम हमें जस्ट इंटरफेस बता दो कि यार अच्छा तुम्हारा एक इंटरफेस होगा काइंड ऑफ इन्वेंट्री इन्फो करके, उसमें तुम एक मेथड एक्सपोज करोगे गेट प्राइस या फेच प्राइस, ठीक है, और वो लेगा तुम्हारा आइटम आईडी, ठीक है, और ये हमें रिटर्न करेगा, आई मीन जो भी प्राइस की इंफॉर्मेशन है, मतलब काइंड ऑफ ये प्राइस का ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा जिसमें कि काइंड कुछ कुछ होगा, फील्ड्स होंगे, दस फील्ड होंगे फॉर एग्जांपल। बस हमें उतना फ्रीज कर दो, हमें और कुछ नहीं चाहिए तुमसे। तुम मतलब इस गेट प्राइस को तुम्हें फेच प्राइस को कैसे इंप्लीमेंट करना है तुम करते रहो अपने एंड पे, बस हमें एक इंटरफेस दे दो। तुमने सुना कई बार ये बोलते हुए कि यार ठीक है तुम हमें बस एक इंटरफेस दे दो, या तुम इनपुट आउटपुट बस हमें फ्रीज कर दो। तूने शायद सुना होगा कि यार बस तुम्हें ये बता दो कि तुम्हारे एंड पे क्या जेसॉन आएगी, बस तुम करते रहो, तुम, तुम्हें कुछ भी करना है तुम हमें मॉक जेसॉन दे दो अपने एंड पे, एक मॉक जेसॉन दे दो, हम अपने आप करते रहेंगे अपने एंड पे जो भी इंप्लीमेंट करेंगे, बस हमें एक मॉक दे दो बना के।
हम्म हम्म
सुना तूने मतलब इस तरह से बात कभी?
हम्म हाँ हाँ हाँ, ये डैप में होता है ये डिस्कशन।
हाँ हाँ, डेव वाले बात करते हैं, राइट, है ना। तो काइंड ऑफ यार वो ये बोल रहे होते हैं कि भाई बस इंटरफेस फ्रीज कर दो हमारा, मतलब हमें मतलब नहीं है तुम कैसे इंप्लीमेंट करोगे इसको, बट हमें इंटरफेस। अब ये java की टर्म्स में काइंड ऑफ यार ये वाला इंटरफेस है वो जो हम इंटरफेस I N T ये जो इंप्लीमेंट हम बोलते हैं, ये क्लास और इंटरफेस वाला इंटरफेस, करेक्ट।
हम्म करेक्ट।
अब यार जो भी क्लास इसे इंप्लीमेंट कर रही है, ठीक है, जो भी क्लास इसे इंप्लीमेंट कर रही है उसको जो मेथड है वो इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। मतलब ये कंस्ट्रेंट है java बोलती है कि यार whosoever class is implementing the interface has to implement that method, उसको उसकी डेफिनेशन देनी पड़ेगी मेथड की कि वो कैसे चलेगा, ठीक है।
ठीक ठीक है।
अब यार तू मुझे बोल, तूने मुझसे काइंड ऑफ जैसे तुझे मैंने बताया कि यार ये लिस्ट इसने ले ली है ना,
हम्म।
अब इसको देखते हैं, इसको और डिटेल में यार थोड़ा सा कोड लिख के देखते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल इन्वेंट्री इंटरफेस बनाया मैंने, या मैंने इन्वेंट्री बोला यार, ठीक है। अब ये इंटरफेस है मेरा, मैंने यहाँ पे बोला पब्लिक वॉइड और सॉरी पब्लिक इंट और डबल फेच प्राइस है, और मैंने बोला इसको order ID, so give me the price of this order ID, ये मैंने इन्वेंट्री के इंटरफेस को बोला, ठीक है। अब यार इसकी एक इम्प्लीमेंटेशन भी होगी है ना,
हम्म।
मैं बोलता हूँ इसको इन्वेंट्री आईएमपीएल है ना। अब यार ये इम्प्लीमेंट करा रही है इस इंटरफेस को,
हम्म ठीक है।
ठीक है। जब ये इंटरफेस, तो ये एरर देगा मुझे कि यार class inventory IMPL must either be declared abstract और implement abstract method fetch price, ठीक है। तो हम इंप्लीमेंट कराएंगे, ठीक है।
ये ओवरराइड लगाया था क्योंकि ये ओवरराइड अपने आप लगाया था ये, क्योंकि इसको ओवरराइड करा रहा है बेसिकली इस इंटरफेस को, है ना।
हो गया इम्प्लीमेंट।
अब यार ये कुछ तो करके फॉर एग्जांपल मुझे प्राइस रिटर्न कर रही है, मतलब मुझे नहीं पता, हो सकता है इसने डीबी से लिया हो वो प्राइस, ये डेटाबेस क्वेरी मार रही है, सीक्वल क्वेरी मार के फिर ये लेके आ रहा है प्राइस उसकी, उस ऑर्डर आईडी का। फॉर एग्जांपल इसने बारह रिटर्न करा दिया मुझे, ठीक है।
हम्म।
अब यार जब भी कोई बंदा, अब फॉर एग्जांपल मेरी एक और क्लास है, हम्म, क्या बोलें इसको, सॉर्ट ऑर्डर्स फॉर एग्जांपल, और चेक और अवेलेबिलिटी चेक करके क्लास है, ठीक है, अवेलेबिलिटी चेक करके क्लास है मेरी। अब ये क्या, क्या कर रही है, कुछ तो सॉर्ट ऑर्डर्स कर रही है, सॉर्ट ऑर्डर्स बाय प्राइस, ठीक है, पब्लिक वॉइड, ठीक है। अब यार ये क्या लेती है, for example list of inventory लेती है मेरी, इन्वेंट्री लिस्ट ना। अब देख जब मैं इस पे इटरेट करूंगा, ठीक है, तो यहाँ पे मैं कॉल कर पाऊंगा right, inventory dot fetch price, और यहाँ पे पास कर पाऊंगा मैं ऑर्डर आईडी। फॉर एग्जांपल मैंने बारह ऑर्डर या पंद्रह पास किया ऑर्डर आईडी, ठीक है, और ये इससे फेच कर पाऊंगा, राइट, है ना।
ठीक है। हम्म।
अब जब भी कोई बंदा इसे कॉल कर रहा है तो इसे लिस्ट ऑफ इन्वेंट्री पास कर रहा है ना, है ना।
बिल्कुल।
अब यार इन्वेंट्री खुद में तो कुछ है नहीं, ये तो खाली है, करेक्ट। तो इसका मतलब जब भी कोई बंदा इसे कॉल कर रहा है तो इस लिस्ट में वो एक्चुअली में तो इन्वेंट्री की जो इंप्लीमेंटेशन क्लास है उसके ऑब्जेक्ट बना के डाल रहा है।
हम्म। हम्म।
ये चीज तुझे क्लियर, ये लाइन तुझे क्लियर है जो मैंने बोली?
यार ये कोड से तो मुझे समझ में आ रहा, पर एक्चुअली कर क्या रहा है मुझे वो कुछ भी समझ नहीं आ रहा उसका।
कर क्या रहा है मतलब समझा नहीं मैं।
जो तूने कोड लिखा है, जो कोड लिखा है वो तो समझ में आ रहा है कि ये जो सॉर्ट ऑर्डर बाय प्राइस है, इसमें लिस्ट डालेगा ये,
हाँ। हम्म। हम्म।
है ना, और फिर ये नीचे तूने लूप चलाया है एक एक करके, है ना, जिसमें लिस्ट में से एक एक इन्वेंट्री चेक कर रहा है, और उसके बाद इन्वेंट्री जो भी इन्वेंट्री मतलब पहली बार जो इन्वेंट्री आई लूप में उसका फैच प्राइस किया, पंद्रह आ गई।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ मैं तुझे करेक्ट, अब मैं तुझे ये बोल रहा हूँ कि यार इन्वेंट्री तो कुछ नहीं है, राइट?
वैसे ही कर रहा है ना कोड?
ये इन्वेंट्री तो खाली इंटरफेस है, करेक्ट?
हाँ
अब ये इंटरफेस पे कॉल कर रहा है ना ये डॉट फेच प्राइस, ठीक है?
बिल्कुल सही है।
तो मैं कह रहा हूँ कि एक्चुअली में तो इन्वेंट्री के अंदर किसी ऑब्जेक्ट का रेफरेंस ही होगा, राइट?
ठीक।
कोई तो ऑब्जेक्ट आ रहा होगा इन्वेंट्री के अंदर, उसी पे फेच प्राइस कॉल हो रहा है ना। मतलब
हम्म।
काइंड ऑफ, मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कोई और फॉर एग्जांपल एक मैंने और मेथड बनाया, do something public void.
सब।
तो मैंने फॉर एग्जांपल मैंने बोला, मैंने बोला inventory, inventory equal to new inventory I M P L, correct? मतलब काइंड ऑफ यही पॉसिबल है, राइट? और तो कोई चीज पॉसिबल ही नहीं है ना।
हाँ
मतलब मैं लेफ्ट राइट साइड पे उसका ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ और लेफ्ट साइड पे उसका रेफरेंस है,
ठीक है, उसको उसको रेफरेंस को पॉइंट कर रहा है बस, इस ऑब्जेक्ट को।
है ना? तो
हम्म।
अभी तक तूने ये देखा था राइट कि मैं simply inventory I M P L equal to new inventory I M P L लिखता हूँ, करेक्ट? अभी तक तूने ये देखा था। अभी ये नया है राइट कि हाँ इन्वेंट्री में मैं इन्वेंट्री I am P L डलवा रहा हूँ।
हम्म। हाँ अब ये इन्वेंट्री तेरा क्लास है और ये भी तेरा क्लास है।
इन्वेंट्री मेरी इंटरफेस है और इन्वेंट्री I am P L मेरी क्लास है।
अच्छा, तो इन्वेंट्री आईएमपीएल के ऑब्जेक्ट को तो इन्वेंट्री टाइप के इंटरफेस में असाइन कर रहा है।
हाँ,
ठीक है।
तो तेरे हिसाब से ये असाइन क्यों हो गया?
क्योंकि यार इसमें तो अभी तक पेरेंट चाइल्ड का चक्कर होता था जो हम करते थे, या तो पेरेंट पेरेंट को कर सकते हैं, अच्छा पेरेंट मतलब चाइल्ड टाइप पेरेंट टाइप का है उसको चाइल्ड टाइप में असाइन कर सकते हैं, लेकिन चाइल्ड टाइप का नहीं, पेरेंट चाइल्ड टाइप का उसको पेरेंट टाइप में असाइन कर सकते हैं, पेरेंट टाइप का उसको चाइल्ड टाइप में असाइन नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म। पेरेंट, जैसे एक पेरेंट क्लास है मेरी, है ना,
हम्म।
और एक चाइल्ड क्लास है मेरी, ठीक है?
बिल्कुल।
तो क्या पेरेंट को पता होगा कि मेरे चाइल्ड कौन कौन से, मतलब क्या ये जरूरी है पेरेंट को पता होना कि मेरे कौन कौन से चाइल्ड बन रहे हैं, या चाइल्ड को ये पता होना जरूरी है कि मेरा कौन सा पेरेंट है?
नहीं, चाइल्ड को तो पता होगा, पेरेंट को नहीं पता होगा।
पेरेंट को नहीं पता होगा राइट कि मेरे कौन कौन से चाइल्ड हैं, करेक्ट? मतलब बट चाइल्ड को पता होगा मेरा कौन सा पेरेंट है, राइट?
लेकिन चाइल्ड को तो पता होगा ना। बिल्कुल।
है ना?
हम्म।
तो अब देख इसमें लॉजिक ये है कि जैसे तेरा, अब इनहेरिटेंस पे आते हैं एक बार के लिए ना, इंटरफेस को अभी रिज्यूम करते हैं थोड़ी देर के लिए, ठीक है? जैसे तेरे कोई भी, हाँ पॉज करते हैं।
पॉज कर।
जैसे अभी तेरी क्लास है for example A,
हम्म। next page पे ले ले, इस पेज पे कुछ कुछ हो जाएगा। हम्म।
फॉर एग्जांपल तेरी क्लास है ए, राइट?
हम्म।
इसके अंदर है मेथड एम वन,
ठीक है।
अब तेरी एक क्लास है बी, ठीक है, जो एक्सटेंड करती है ए को,
एक्सटेंड करती है एक और, ठीक है, चाइल्ड हो गया भी हमारा एक एक का।
ठीक है, उसके अंदर भी एम वन मेथड है,
बिल्कुल सही है।
ठीक है।
अब तो एक बी का ऑब्जेक्ट बनाएगा।
हम्म, एक मिनट रुक जा तू।
Overriding कराएगा क्या या overloading कराएगा? Overloading कराएगा, ठीक है। Overriding, ठीक है।
देख दीपचंद यार, <clears throat> ये ना दो कॉन्सेप्ट्स हैं यार, ठीक है। जब भी बोलते हैं ना पॉलीमॉर्फिज्म, हाँ चल तू उसको पॉलीमॉर, वो कॉन्सेप्ट्स हैं overloading और Overriding, है ना।
पॉलीमॉर्फिज्म क्या है?
तो पहले एक बार कॉन्सेप्ट के हिसाब से समझियो, मतलब चाहे तुझे नाम नहीं पता होंगे तब भी अगर कॉन्सेप्ट पता होगा तो कोई भी बंदा वो करेगा तेरे से, ठीक है।
ठीक है।
ध्यान सुन कि अगर यार ये लोडिंग तब है जब यार मैं सेम क्लास में हूँ, काइंड ऑफ, एक बार के लिए, ठीक है, सेम क्लास में हूँ, ठीक है।
ठीक है। ठीक है।
फॉर एग्जाम्पल यार मैं बोलता हूँ कि यार मेरे दो मेथड हैं, एक, एक एम वन है मेरा जो कि दो इंटीजर लेता है, integer A comma integer B, ठीक है। एक और मेथड है मेरा एम वन जो कि एक ही इंटीजर लेता है,
समझ गया। ठीक है।
ठीक है। तो अब यार ये दोनों मेरे क्लास ए के अंदर है फॉर एग्जाम्पल,
ठीक है।
मतलब इनकी डेफिनेशन भी है, मैंने यहाँ सेमीकोलन लगा दिया, ये अपने आप में डिफाइंड मेथड है, इनके अंदर कुछ हो रहा है, ठीक है।
हाँ हाँ, समझ गया मैं।
अब यार, अब जब तू ए का ऑब्जेक्ट बनाएगा, बोलेगा A A equal to new A, ठीक है, और तू बोलेगा ए डॉट एम वन, ठीक है, उसके अंदर तूने दो पास करा दिया, ठीक है, तो ये कौन से मेथड कॉल करेगा, इस वाले को, राइट,
हम्म। हम्म। वाले को, हाँ।
है ना। और
जिसमें एक जिसमें एक ही वेरिएबल जाएगा उसी को लेगा बस ये।
करेक्ट, अगर तूने ए डॉट, हाँ एम वन कॉल कर दिया, इसके अंदर दो पास करा दिए, दो और तीन, तो ये कौन से वाले को कॉल करेगा, ऊपर वाले को, राइट।
एक पैरामीटर जाएगा। पहले वाले
हाँ
क्योंकि इसका दो ऑपरेटर, मतलब ये सिग्नेचर मैच करता है, जिसमें सिग्नेचर मैच हो जाता है उसको उसको ही कॉल करता है।
ठीक है, हम्म, हाँ। अब तूने सिग्नेचर वर्ड यूज किया है ना, एक सिग्नेचर,
ठीक है। हाँ,
सिग्नेचर में क्या क्या आता है यार तेरे हिसाब से?
तो सिग्नेचर में आते हैं एक्चुअली उसका नाम मेथड का और मेथड के पैरामीटर्स।
ठीक है,
और हाँ, ये दोनों ही आते हैं।
पैरामीटर्स है ना,
हम्म।
और रिटर्न टाइप,
हाँ, रिटर्न टाइप नहीं आता शायद, कंफर्म नहीं है मेरे को।
हाँ, मुझे भी कंफर्म नहीं है, मुझे भी कंफर्म नहीं है।
तो करेक्ट कर।
तो मैं इसलिए मैं वो चीज़ें मतलब सिग्नेचर वर्ड यूज नहीं करता, मतलब सिग्नेचर में उलझा जाता है बंदा ना, इसका रिटर्न टाइप सेम है, इसका ये वो डिफरेंट है, तो कैसे करूँगा।
तो मुझे
अब देख, अब ना इसको उस पर करके देखते हैं तेरे इक्लिप्स पे ना, यही चीज़ जो तुझे मैंने इसमें बताई है, उससे तेरा रिटर्न टाइप वाला भी कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यार मैंने एक क्लास बनाई ए, ठीक है। अब ना इसके नया ही फोल्डर बना लेता हूँ मैं, इसको ना नया पैकेज बना लेता हूँ।
ठीक है।
मैंने बोला पॉलीमॉर्फिज्म, ठीक है।
हम्म।
अब मैंने बोला इसमें यार एक java क्लास बनाई मैंने ए, इसके अंदर मैंने दो मेथड रखे, पब्लिक वॉइड एम वन और एक रखा, एक और रखा पब्लिक वॉइड एम वन। अभी एरर दे रहा है राइट कि can not have methods of same name, ये ऑलरेडी डिफाइन है यहाँ पे, ठीक है।
हाँ तो दोनों दोनों में
अब अगर इसके अंदर, अगर मैंने इसके अंदर ए पास कर दिया तो ये एरर दूर हो गया राइट। अब ये समझ गया कि दो अलग अलग मेथड्स बन गए मेरे, ठीक है।
हाँ। ठीक।
अब यार फॉर एग्जांपल इसको मैंने रिटर्न करा दिया इंट,
ठीक है।
अच्छा अब भी कोई परेशान नहीं हुआ, परेशान हो गया होगा ना अब भी। अच्छा इसको रिटर्न जीरो कर दूं तो परेशान नहीं होगा I think,
ठीक है, हाँ रिटर्न कर देना कुछ रिटर्न किस करके कुछ कर दे।
ठीक है।
ठीक है।
अब देख,
अब ए, अब एक और बनाइए वॉइड के नाम से। सेम सेम मेथड वॉइड से बना दे एक बार, तो वो भी चेक हो जाएगा रिटर्न टाइप वाला भी तेरा। इसको हटा दे और उसको पैरामीटर वो टाइप वॉइड देते ना इंटीजर।
हम्म, नहीं अलाउ किया इसने राइट।
हम्म। तो रिटर्न टाइप, हाँ तो मतलब ये रिटर्न टाइप चेक ही नहीं करता।
हम्म,
Return type return type check ही नहीं किया ना इसने सिग्नेचर में।
हाँ रिटर्न टाइप चेक नहीं किया, इसका क्या मतलब है कि सिग्नेचर सेम नहीं, सिग्नेचर डिफरेंट होना चाहिए।
सिग्नेचर का मतलब है मेथड का नाम और, और उसके पैरामीटर का।
हाँ तो return type is not part of the signature you are saying right.
हाँ।
Signature different होना चाहिए, this is what you are saying right. Overriding के, overloading के केस में ना सिग्नेचर डिफरेंट होना चाहिए, तो दो अलग अलग हुआ।
हाँ ये हाँ सिग्नेचर डिफरेंट होगा तो overloading हो जाएगी। और सिग्नेचर का मतलब है मेथड का नाम और उसके पैरामीटर।
तो यार अगर मेथड का नाम डिफरेंट हो गया तो overloading थोड़ी होगी।
हाँ फिर तो मेथड ही डिफरेंट हो गया ना।
हाँ तो मेथड का सिग्नेचर में तू मेथड का नाम भी कह रहा है ना, तू कह रहा है सिग्नेचर डिफरेंट हो गया तो overloading होगी, करेक्ट। तू ये बोल कि अगर मेरे सेम मेथड हैं, दो सेम नाम के मेथड हैं और उनके आर्गुमेंट्स डिफरेंट हैं, ठीक है, तो मेरी मेथड overloading है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
उसमें रिटर्न टाइप का कोई लेना नहीं है अभी के लिए, ठीक है।
हाँ ठीक है। हाँ ठीक।
हाँ मैंने ये कर दिया, ठीक है।
अब यार जब मैं एक, ठीक है, इसका मेन मेथड लिख रहा हूँ मैं इसका ना यहीं पे ही।
हम्म।
अब मैंने बोला A equal to new A, है ना। अब जब मैंने कॉल किया ए डॉट एम वन और मैंने कॉल किया ए डॉट एम वन ये वाला, ठीक है।
हम्म।
तो एक केस में मेरा, अगर मैं सिंपल बोलूं, अब इस केस में मेरा पैरामीटराइज्ड है
हम्म।
और एक केस में मेरा नॉन पैरामीटराइज्ड है, ठीक है।
नॉन पैरामीटराइज। हम्म।
तो अगर इसको मैं रन करूंगा सिंपली,
हाँ तो पहले पहले नॉन पैरामीटराइज रन होगा फिर पैरामीटराइज रन होगा।
फिर पैरामीटराइज्ड आया, ठीक है। तो ये कहानी है।
हम्म।
अब यार ये तो हो गया overloading, ठीक है। तो अभी मैंने तुझे ये बोला था यार कि अगर सेम क्लास में है तो ही overloading है, है ना,
हम्म, हाँ।
है ना। तो इसको मैं रिवाइज भी कर सकता हूँ, एक बार सुनियो ध्यान से। अभी तक सेम क्लास वाला ही खेल रहे हैं हम, कहानी है। एक सेकंड यार, <clears throat> ठीक है। तो अब ये तो हो गया। अब ना यार अ, क्या कर रहे थे हम, हम्म, ये तो overloading है ना, इसको मैं overloading बोल देता हूँ, यहाँ लिख भी देता हूँ overloading, ठीक है।
ठीक है।
अब यार आते हैं overriding पे, ठीक है। Overriding मतलब एक नई क्लास इन्वॉल्व है यहाँ पे जो किसे एक्सटेंड कर रही है, ठीक है। एक और क्लास बी बनाई मैंने, इसी में बनाते हैं यार, इसी सेम क्लास में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक और क्लास बनाई, क्लास बी, जो कि एक्सटेंड करती है ए को, है ना।
हम्म।
अब यार क्योंकि ए के अंदर सारे मेथड डिफाइंड हैं, तो जरूरी नहीं है कि तू इसको यार डिफाइन करे ना करे, है ना, इस मेथड को इस बीम के अंदर, है ना।
हम्म।
अब यार मैंने क्या किया, कभी भी जब भी तू तेरी कोई भी क्लास किसी क्लास को ओवरराइड कर रही है, ठीक है, तो तू ये लिख सकता है यार हमेशा base B equal to new derived.
हाँ मतलब चाइल्ड क्लास का जो वेरिएबल है उसको मैं पेरेंट क्लास के वेरिएबल में रख सकता हूँ।
हाँ हाँ हाँ, तो तेरा रेफरेंस बेसिकली, मैं इसको लेफ्ट साइड को रेफरेंस बोल रहा हूँ, तो तेरा रेफरेंस जो है वो पेरेंट टाइप का हो सकता है। तो तेरा रेफरेंस है वो पेरेंट टाइप का हो सकता है, जो एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन है वो तेरी it could be base.
हम्म।
तो तू क्या बोल सकता है, base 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 B equal to new base, या तू बोल सकता है base B equal to new derived, ठीक है।
हम्म।
हम्म, अब देख, अब यार अगर मैंने इसको base B equal to new B बोल दिया, बोल सकता हूँ राइट मैं, A equal to new B,
ठीक है। ए मेरा, एक मिनट, ए पेरेंट है ना, हाँ बोल सकता है।
है ना। अब यार मैं अब इसको रन करूंगा तो सेम आउटपुट आएगा, right, A dot M one और वो वाले चल जाएंगे, है ना।
हाँ। हाँ बिल्कुल सेम आएगा।
हाँ, मैंने क्या किया, मैंने एक फंक्शन और बनाया इसके अंदर, एम टू नाम का, ठीक है, बी के अंदर,
हम्म।
दिख रहा है ना?
हाँ दिख रहा है।
अब मैंने बोला यार ए डॉट एम टू और इसके अंदर चार पास कर दिया,
हम्म।
तेरे हिसाब से क्या होगा?
इसने तो एरर दे रहा है यहाँ तो।
हाँ ये तो चल दे रहा, मतलब फॉर एग्जांपल ये चल रहा है, मतलब फॉर एग्जांपल ना, तो तेरे हिसाब से कंपाइल टाइम क्यों आया ये?
कंपाइल टाइम क्यों आया?
हम्म।
एक मिनट बता- एक मिनट बता देता हूँ मैं। कंपाइल टाइम यूँ आया क्योंकि ए डॉट ए मेरा है पेरेंट, पेरेंट से, हाँ हाँ, पेरेंट से चाइल्ड क्लास के वो हम एक्सटे- वो नहीं कर सकते ना एक्सेस, लेकिन चाइल्ड से पेरेंट के कर सकते हैं एक्सेस, इस वजह से आया ये।
हम्म।
जो तेरा ए रेफरेंस वेरिएबल है
हम्म।
वो तेरा पेरेंट टाइप का है
हम्म।
है ना? पेरेंट को नहीं पता ना मेरे चाइल्ड कितने क्या है।
हम्म।
अगर तू यही करता अभी ये, ये हाँ वही जो मैंने बोला ना, पेरेंट से चाइल्ड के मेथड्स एक्सेस नहीं कर सकता, चाइल्ड से पेरेंट के मेथड एक्सेस करता।
हम्म। हम्म।
तो ये तेरा चाइल्ड टाइप का और ये एक्सेस मैं करना चाह रहा है पेरेंट के,
हम्म।
नहीं, पेरेंट टाइप का चाइल्ड और चाइल्ड के एक्सेस करना चाह रहा है, इसलिए दिक्कत।
देख, देख सिंपली तुझे ये देखना है कि यार इस क्लास के अंदर कौन कौन से मेथड आ रहे हैं, ठीक है। इस क्लास के अंदर अभी एम वन आ रहा है, राइट? ये जो ए क्लास है, क्योंकि तेरा रेफरेंस ए क्लास का था, है ना, तेरा रेफरेंस जो था वो ए क्लास का था, तू ए वाले रेफरेंस पे कॉल कर रहा है कोई भी मेथड, तो इसको कौन कौन से मेथड विजिबल है यार?
हाँ। हाँ। हाँ।
इसको एम वन एम वन ही विजिबल है, करेक्ट? ये किसी को एक्सटेंड तो कर नहीं रहा अभी, इसको ऊपर से तो कुछ नहीं आ रहा, राइट?
हाँ।
इसको बस वही मेथड विजिबल होंगे जो कि इस क्लास में होंगे, ठीक है, या फिर ऑब्जेक्ट क्लास में होंगे।
हाँ। हाँ।
एक एक java में एक क्लास है ऑब्जेक्ट क्लास, ठीक है।
हाँ। ऊपर पेरेंट।
हाँ वो सबकी पेरेंट है, वो क्लास सबकी पेरेंट है, ठीक है।
हाँ।
तो जो भी उसके अंदर भी मेथड होंगे वो भी ए डॉट से एक्सेस हो सकते हैं, ठीक है।
हम्म। हाँ।
तो अ, अब क्या मैं कह रहा हूँ कि यार तेरी बात भी ठीक थी, तू भी सही बोला था कि यार पेरेंट के अंदर जो भी मेथड हो, पेरेंट के अंदर अगर पेरेंट का रेफरेंस होगा तो वो चाइल्ड के मेथड को एक्सेस नहीं कर सकता। तेरी वाली बात भी सही है, बट वो थोड़ा सा और कंफ्यूजन, तो बस ये सोच कि यार इसके अंदर मेरे कौन कौन से मेथड्स आ रहे हैं।
हम्म।
इसके अंदर मेरे ओनली एम वन ही आ रहे हैं, राइट? एक एम वन पैरामीटराइज आ रहा है, एक एम वन मेरा नॉन पैरामीटराइज आ रहा है, एम टू तो आ ही नहीं रहा इसके अंदर, राइट? एम टू तो मेरा बी के अंदर आ रहा है।
तो ए टाइप के रेफरेंस से मैं ओनली ए क्लास के मेथड से एक्सेस कर पाऊँगा।
हाँ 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 हाँ। अब अगर मैं बोलता, देख, अगर मेरे ख्याल से यहाँ पे एक और होती पब्लिक, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है, आराम से करेंगे इसको, पब्लिक क्लास सी।
हाँ कोई नहीं, कंफ्यूज हो जाऊँगा जब भी, कोई दिक्कत नहीं है साला, कोई तो क्लियर करना।
हाँ हाँ देख, अब ये तेरा सी है, ठीक है।
हम्म।
अब इसको यहाँ पे मैंने लिखा पब्लिक वॉइड एम थ्री,
हम्म।
ठीक है, और यार ये एक्सटेंड कर रही है सी को,
ये एक्सटेंड करिए सी को, ठीक है।
है ना। और अगर अब अगर मैं ए डॉट एम थ्री लिखूं तो चलेगा तेरे हिसाब से?
ए डॉट, रुक जा, ए डॉट एम, एक मिनट, एक्सटेंड करिए सी को, हाँ चलेगा ना।
एम थ्री, हाँ ए डॉट एम थ्री लिखूंगा तो चलेगा, राइट।
हाँ क्योंकि अब इसके पास एम थ्री भी आ गया ना, क्योंकि ये एक्सटेंड कर लिया ना उसकी।
अब इसके साथ, हाँ अब इसके पास एम थ्री भी आ गया है ना।
हाँ एक्सटेंड होते एम थ्री आया, अगर एक्सटेंड नहीं होता तो कुछ नहीं होता। फिर तुझे सी का एक वो बनाना पड़ता ऑब्जेक्ट, अगर उस एम थ्री को एक्सेस करना है तो।
हाँ ये क्लियर है, राइट।
हाँ ये क्लियर है। वही तो इसमें जितना कंफ्यूज करेगा ना मेरे को उतना मुझे और मजा आएगा, क्योंकि साला तभी फंडे क्लियर होंगे।
ठीक है। हम्म, अब देख, अब अभी इसमें और भी कॉन्सेप्ट्स हैं यार बहुत ना, यही वाले कहानी एक बार इसको घुमाते फिर आते हैं थोड़ा सा। अब देख, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने, अगर मैंने यहाँ बी का बनाया होता, जो, हाँ अब अगर मैंने बी का बनाया फॉर एग्जांपल, यहाँ पे मैंने लिखा B B equal to new B, है ना।
हाँ हाँ बना देना, बनाते क्या होता, बना ही दे। हम्म।
अब क्या मैं बी पे एम थ्री कॉल कर सकता हूँ?
बी से एम थ्री,
हाँ
एक मिनट रुक, इसका मुझे डायग्राम बना दे।
हाँ बना।
बी से एम थ्री कॉल करना है तेरे को ना।
हम्म,
बी एक्सटेंड कर रहा है ए को, मतलब बी का, बी ए का चाइल्ड हो गया और ए सी का चाइल्ड है। बी ए का चाइल्ड हो गया, ए, ए सबसे ऊपर ए, सबसे ऊपर ए हो गया ना।
सबसे ऊपर कौन सा है? सबसे सबसे ऊपर कौन सा है? नहीं, सबसे ऊपर सी है ना।
एक मिनट यार, मुझे पेन कॉपी लाने पड़ेंगे, ऐसे हो नहीं पाएगा।
देख पेन कॉपी की जरूरत नहीं है, देख तो सी, देख एक मिनट, पेन कॉपी की जरूरत, देख ये वाला तेरा बिना कुछ लिखा है, इसके इसके आगे कुछ नहीं लिखा है ना, ये खाली है, तो ये सबसे ऊपर है, इसके आगे कुछ नहीं लिखा है ना, सी सबसे ऊपर है।
हाँ हाँ हाँ। तो सी के अंदर ए है, सी के अंदर ए है, ए के अंदर बी है, हाँ सी के अंदर ए है, ए के अंदर बी है, तो सबका बाप सी है, उसका चाइल्ड ए है, चाइल्ड बी है।
सी को कौन कर रहा है? ए कर, एक सी को कौन कर रहा है? हाँ, फिर ए है, फिर बी है, हाँ ठीक है। तो हमने लिखा B B equal to new B.
तो ए तो कर सकता है फिर सी इसके भी।
नहीं मैं कह रहा हूँ मैं बी पे एम थ्री कॉल कर सकता हूँ, तू कॉपी पेन ले आ।